हमारे पार next step के रहा है Visualizing solid shapes ठीक है उससे पहले हम जानेगे कि हमारे पार shape figure figure कितने थाईंपे होता है एक होता है हमारे प्लेब फिगर एक होता है solid figure ठीक है प्लेब प्लेब दो समझने के लिए हम एक paper ले सकते हैं ठीक है वह उपर ओले सास्पे इस तरीके से लेगे इस तरीके से बेसिक लिए आभा पॉर समयös इसमें क्या ये क्या दो चीजहीने इसमें एक तो क्या है एक इसके बियद है और एक क्या इसकी इसको कहते हैं तो प्लेंट या पिसको कहते हैं तो डी इंश होते हैं इसमें डू लेंशन्स है और एक ब्रेंश है इसी तरीके से क्या होते हैं हमारे पास होते हैं solid figures क्या होते हैं जैसे ये हैं हमारे पास ये क्या है एक क्यूब आई टाइप है ठीक है अब इसमें देखो अगर मैं इसको ड्रॉव करूँ ठीक है तो ड्रॉव करनें पर कैसा हो रहा इस तरीके से हो गई है कि इस सरीके से हो गए है ठीक है सो इसमें देखु हो लेंद्ध भी है बर बर्स के साथ साथ च्शंआ है इसके साथ इसका है हाइड बीए है ये length हो गई, ये breadth हो गई, और ये इसकी height हो गई, ठीक है, तो इसको हम कहते है, three dimension figures, ठीक है, because इसमें क्या है, three shapes है, one, two and three, तो अब हमने इनी figures के बार में जानना है, solid figures होते क्या है, तो देखें next topic, तो next topic है हमारे पास, faces, edges and vertices, ये चीज़ें क्या होती है, solid shapes की बात हो रही है क्या है, तो यहां पर में एक solid shape बानाऊं, इस time में एक solid shape बानाता हूं, ठीक है, यहां पर एक, इस ताइप से तो यहां पर देखो फेशस किसे करते हैं ठीक है फेशस मनें प्लेवन तो यहां पर देखो कितने प्लेवने हैं अभी अगर मैं इस बयूप्स की बाफ करूँ तो इसमें कितने फेशस है ? One Two Three Four फेशस तो यह है Five And Six तो इस आतरीकिया से इसे भी विन चाही आप तो 5 médi 후के सिक्स को हो जाएदा ईह उपर वाला दिख्ञा है तो तो यह तो हो गए faces, इनकों है क्या कहते हैं, faces, अब ages की बाद करें, ages जो इन faces को मिला रही है, जो lines, इनकों क्या कहते हैं, ages कहते हैं, यहां पर देखो कितनी ages हैं, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, यहां पर कितनी ages हैं, 12 ages हैं, यहां पर लिख सकते हैं, 12, 12 ages, ठीक है, तो कौं कौं से होती है, one, two, three, and four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, and twelve, ठीक है, इसी तरीके से vertices होते हैं, तो vertices हैं किसे गयाते हैं, तो corner होते हैं, तो ages के corner होते हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 तो यहां पर देखो एक है 1 2 3 4 5 6 7 and 8 तो 8 एजेस एजेस और वर्टिसेस को आप राइड आउप कर सकते हो इसके बार नेच टॉपिक पर चलते अब इसके पास है मारे पास तो नेच तो नेच इस शेप बाइड इस पॉर्म्ट बाइड अन्पोरी का प्रीडी से ठीक है तो नेच बेसिकली होते क्या है यह हमारे पास क्या है एक सॉलिड शेप ठीक है तो सबसे पहले यहां पर अब इसको हमें नेच ब्च ऐसे कर्वेट करना है देखो तो इसमें कितने फेजेग होते हैं? एक फेज यह है एक फेज है टॉप और बॉटम इसको वहते हैं इसको वहते हैं बैस बैस भी बैस फेज इस बॉटम फेज ठीक है? यहाँ से अब फिर यहाँ पर दिखोगे यहाँ वाला फेज तो यह वाला फेज कौन सा होगा एक यह वाला होगा फ्रंट फेज और एक यह बैघ फेज होगा यहाला फेज होगा जो पीछे की ओगा है यह कौम सा है बाइक फेज और यहाला कौम सा है फ्रॉंट फ्रॉंट अब इसको उपन करना है तो कैसे चाहिए तो देखो यहां पर बेज़ पर इस तरीके से हमारे पास यह क्या है फीज प्यूंड यह वाला ठीक है अभी जो राई अब देखें अब आपक के साथ हो सब्सक्राइब करें इसको विह यहां पर इस परिक्रेंट से खुछ रखतें कि अपूर अब 다या लुद्व में सब्सक्राइब है यहां पर तो इसको इधर ताइट फोलेंगे इस तरीके से लेफ फेज हो जाएगे ठीक है आप देखो यहां पर बेश से क्या पर टुड़ा हुआ है एक तो फ्रंट फेज यह आगी के तरब खुल जाएगा और बैक फेज इस तरीके से यहां पर खुल जाएगे तो यह का हमारे पास ही फिगर आया है यह क्या होता है यहिए इसका स्थ होगता है तो हमालोगério यूंपाइज है हमारे पलकी का है किस तोरी के इसको हुआ यह ना को जबता है यह फ्रन्ट हो गया यह लेपट कि यह व Capital aha तो, enhettiación गाने क्या यह अटूप टो, ऌर हम डिये कैसा रखेंगे इस तरिम के सब से बंगे अ Anda इसósसे बाद नहीं जाल हैं जाओं आदल यहां टरीच घाल जान मेंफुत से सब्सक्राइब कहा है इस नौ समय बसाल डाफ भुरब करते हैं तेया वाल टरीच तो यह इस ताइब से दिखाए रिखते हैं इनको यह उत्या कहते हैं नहीं सब्सक्राइब है इस इस और अब आउट इंट्रोड़क्शन अब चलते हैं एक्सराइब पर